हैं जी। नेक्स्ट पे हमारे पास आता है जी Darul-Uloom Deoband. Darul-Uloom Deoband क्या है जी कि देवबंद के अंदर जो है वो देवबंद एक छोटा सा इलाका है, ठीक है, छोटा सा गांव आप इसे कह लें या कस्बा कह लें। इस गांव या कस्बे के अंदर इंडिया के अंदर एक देवबंद नाम की एक मस्जिद जो है वहाँ पे ये इस्टेब्लिश किया गया, यानी कि एक ऐसा सिस्टम रखा गया इस्लाम के हिसाब से, यानी कि अकॉर्डिंग टू, यानी कि फ़िका जो है देव देवबंद फ़िका जिसको हम मानते हैं कि भाई आज जो बहुत बड़ा मज़हब बना हुआ है, तो उनकी ये एक मूवमेंट स्टार्ट हुई जिसका पर्पस था कि मुसलमानों को दोबारा से जो है वो दीन के करीब लाना। असल पर्पस जो था वो इसका ये था, यानी कि इस्लामिक एजुकेशन देना इसका पर्पस था। तो ये Darul-Uloom Deoband जो है 1886 के अंदर जो है वो इसका क़याम अमल में लाया गया। ये सामने आपको यहाँ पर इसकी पिक्चर भी दिखाई दे रही है। तो इसका बैकग्राउंड क्या था कि इसके बैकग्राउंड में सबसे इंपॉर्टेंट जो था वो अलीगढ़ मूवमेंट थी या सर सैयद की सर्विसेज थी। अब क्योंकि सर सैयद जो है या अलीगढ़ जो है वो कम्प्लीटली काम कर रहा था इंग्लिश एजुकेशन के ऊपर। आपने यहाँ पे इस बात को समझना है कि सर सैयद की सारी कोशिश इंग्लिश एजुकेशन के ऊपर थी अलीगढ़ के प्लेटफॉर्म से। तो ऐसे में जो ऑर्थोडॉक्स मुसलमान थे, जो कट्टर मुसलमान थे, ठीक है, उन्होंने क्या देखा कि भाई अगर मुसलमान जो हैं वो सारे के सारे इंग्लिश एजुकेशन लेंगे तो उसका नतीजा क्या होगा कि मुसलमान तो अपने दीन को भूल जाएंगे। तो ऐसे में और सारे के सारे मुसलमान चले भी जाएंगे सर सैयद की तरफ, तो ऐसे में हमें एक ऐसे इदारे का क़याम करना चाहिए जो मुसलमानों को तालीम भी दे, ठीक है, और साथ साथ इस्लाम भी सिखाए, यानी दीन भी सिखाए। तो इसलिए इन्होंने जो है सर सर सैयद के मुकाबले में या अलीगढ़ के मुकाबले में जो है इस इदारे को कायम किया। फोर्टीन अप्रैल 1866 को जो है उसका क़याम अमल में आया। कहाँ पे जी? यूपी का एक छोटा सा इलाका है सहारनपुर, वहाँ पे जो है उस कस्बे के अंदर जो है एक छोटी सी मस्जिद में इसकी बुनियाद रखी गई। और बुनियाद किसने रखी? हाजी मोहम्मद आबिद हुसैन साहब ने रखी। और इनकी वफ़ात के बाद 1867 के अंदर मौलाना कासिम नानोतवी साहब जो हैं, ये नानोतवी साहब जो है इनकी वजह से बहुत नाम फैला, तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा फिर काम किया और उसको आगे लेके गए। तो इसके जो मकासद थे वो मकासद क्या थे? एक तो एजुकेशन का मकसद मकसद था कि भाई इस्लामिक एजुकेशन दी जाए, साथ में जो है वो वेस्टर्न एजुकेशन भी दी जाए, यानी साइंस की जो एजुकेशन है वो साइंस की एजुकेशन भी दी जाए, जिसके ऊपर सर सैयद ने बहुत ज़्यादा जोर रखा हुआ था। और दूसरा पॉलिटिकल एम था कि भाई जो अलीगढ़ है उस अलीगढ़ ने क्या किया जी, अंग्रेज़ी एजुकेशन दे रहा है, तो ये जो है वहाँ पे फिर सारे का सारा एक पॉलिटिकल माहौल मुसलमानों का जो बन रहा है वो सारे का सारा इंग्लिश एजुकेशन टाइप का बन रहा है, तो उसको चेंज करना, ठीक हो गया। और मौलाना अशरफ़ अली थानवी और मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी जैसे जो है वो नामी करामी उलमा जो है यहाँ से निकले, यानी Darul-Uloom Deoband से निकले। और आज हम जानते हैं कि देवबंद पाकिस्तान और इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा फ़िरका है सुन्नी मसलक के अंदर, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं।